जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग टेक्सटाइल ग्रुप की एक शानदार कंपनी trident के बारे में बात करेंगे। जानेंगे कि ओमिक्रॉन का इसका share प्राइस पर क्या असर पड़ने वाला है, क्या trident का share प्राइस डाउन जाने वाला है और अगर डाउन जाने वाला है तो कहाँ तक डाउन जा सकता है, क्या हमें इसके share को बेच कर निकल जाना चाहिए या अभी और होल्ड करना चाहिए, और जो quarter 3 के result आने वाले हैं उसका क्या होने वाला है, क्या हमें dividend मिलेगा, एक एक चीज़ पर तसल्ली और तबीयत से बात करेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, trident लिमिटेड यह टेक्सटाइल ग्रुप की एक शानदार कंपनी है जिसका मार्केट कैप सत्ताईस हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ रुपए है, जो कि काफ़ी शानदार है। और share प्राइस देखेंगे बावन रुपये पंचानवे पैसा। आपने ये गौर किया होगा पिछले काफ़ी समय से इसका जो share प्राइस है बावन से चौवन रुपये के बीच में ट्रेड कर रहा है, ना ऊपर जा रहा है ना नीचे आ रहा है। इसका कारण है कि trident का share प्राइस बहुत हद तक निफ्टी पर डिपेंड करता है। और आपने देखा होगा निफ्टी भी अठारह हज़ार की ऊंचाई को छूकर लुढ़क गया और उसके बाद से निफ्टी भी एक खास रेंज में ही ट्रेड कर रहा है, ना ऊपर जा रहा है ना बहुत अधिक नीचे आ रहा है। लेकिन जो ओमिक्रॉन ग्लोबल ओमिक्रॉन जो कोरोना का नया वेरिएंट है ये एक ग्लोबल न्यूज़ है और जब भी कोई ग्लोबल न्यूज़ आती है तो मार्केट के सेगमेंट पर उसका एक असर पड़ता है, share प्राइस के डाउन जाने के चांसेस होते हैं। और अगर share प्राइस इस बार डाउन आता है तो कहाँ तक डाउन जा सकता है, वो डाउन जा सकता है पैंतालीस रुपये अस्सी पैसा तक। तो वैसे लोग जो शॉर्ट टर्म के लिए इसमें इन्वेस्टमेंट किए हैं, जिनका नज़रिया शॉर्ट टर्म का है, तो वो प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। यहाँ तक share प्राइस आएगा, अपने हिसाब से आप प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। और वो लोग जो इस share को बाई करना चाहते हैं उनके लिए एक बाइंग अपॉर्चुनिटी ये है कि जब अगर share का प्राइस डाउन होता है ओमिक्रॉन के चलते, यहाँ तक इसका share प्राइस आएगा, तब आप इसमें निवेश कर सकते हैं, इसके share को बाई कर सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि इसके जो quarter 3 के result आने वाले हैं उसका क्या होने वाला है। क्या quarter 3 का result क्वार्टर टू से बेहतर होगा, और अगर क्वार्टर टू से बेहतर होगा तभी हमें dividend मिलने के चांसेस हैं। चलिए देखते हैं। quarter 3 का जो result है इस माह के जनवरी माह के लास्ट तक आ जाएगा और इसके दो पॉइंट, एक निगेटिव पॉइंट एक पॉजिटिव पॉइंट, दोनों को एक एक से एक एक करके समझते हैं, तभी हम जान पाएंगे कि इसके quarter 3 का result क्वार्टर टू से बेहतर होगा या नहीं। देखिए, निगेटिव पॉइंट में ये है कि अभी भी trident आप देखेंगे ये ए एस एम वन लिस्ट में है और ओमिक्रॉन जो कोरोना का नया वेरिएंट है ये तो एक न्यूज़ है ही, दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा है। तो इस दोनों न्यूज़ का इसके share जो quarter 3 का result आने वाला उस पर एक प्रभाव पड़ेगा। हो सकता है कि इस दोनों जो निगेटिव न्यूज़ के चलते इसका result क्वार्टर टू से बेहतर नहीं हो, लेकिन पॉजिटिव न्यूज़ भी है। पॉजिटिव न्यूज़ ये है कि इसके प्रमोटर्स में अपना होल्डिंग लगातार बढ़ा रहे हैं, तिहत्तर परसेंट प्रमोटर्स होल्डिंग हो गई है trident में। और आप जानते हैं कि अगर पचास परसेंट भी किसी कंपनी में प्रमोटर्स की होल्डिंग है तो काफ़ी बेहतर होती है, लेकिन यहाँ तिहत्तर परसेंट हो चुका है, मतलब काफ़ी अच्छा है। और एक गुड न्यूज़ ये है कि गवर्नमेंट का कहना है कि जो ओमिक्रॉन कोरोना है ये उतना खतरनाक नहीं है और धीरे धीरे अब ये कमज़ोर पड़ता जा रहा है। तो चूँकि ये दो पॉजिटिव न्यूज़ है तो इससे काफ़ी प्रबल संभावना है कि quarter 3 का result क्वार्टर टू से बेहतर हो। तो अगर quarter 3 का result क्वार्टर टू से बेहतर होता है तो हो सकता है कि हमें एक बार फिर से dividend देखने को मिले। पिछले बार इस कंपनी ने नवंबर में हमें dividend दिया था, लेकिन इस बार quarter 3 का result बेहतर आता है तो हो सकता है कि फरवरी या मार्च में एक बार फिर से हमें dividend मिले। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर फिर भी मन में कोई सवाल है या आप कुछ जानना चाहते हैं तो हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं सबके कमेंट का रिप्लाई देता हूँ। बाकी अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया।